हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, फाइनली आप सभी के लिए यहाँ पे गुड न्यूज़ ये है कि CUET PG का जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें करेक्शन विंडो यहाँ पे ओपन हो चुकी है। सो आप लोग अपने फॉर्म के अंदर चेंजेस कर सकते हो, यानी कि बदलाव कर सकते हो। अगर आपको कुछ उसमें ऐड करना है या रिमूव करना है, लाइक जो भी आपको उसमें करना है आप करेक्शन कर सकते हो। ये वीडियो एक्चुअली मैं आपको इसलिए बना के भी बता रहा हूँ कि आपको कुछ बातों का यहाँ पे लाइक ध्यान रखना है और कैसे आपको करेक्शन करना है, क्योंकि आपको जो करेक्शन विंडो है गाइस वो वन टाइम आपको चांस मिल रहा है, बाद में आपको चांस नहीं मिलेगा कि एक बार आपने करा फिर आपने गलती कर दी फिर उसके बाद आपको सुधार का मौका मिलेगा। नहीं, ऐसा नहीं होता है, आपको एक ही चांस मिलेगा। ओके, सो आपको करना क्या है मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है, यानी कि जहाँ से आपने फॉर्म फिल करा था वहाँ वहाँ पे आपको आना है और यहाँ से आपको करेक्शन विंडो पे ये जो आपको दिख रहा है ऑप्शन, इस पर क्लिक करके लॉगिन कर लेना, ठीक है। लॉगिन करने के बाद किस तरीके का इंटरफेस आएगा वो मैं अभी आपको यहाँ पर बता देता हूँ गाइज़। तो गाइज़ जब आप लोग लॉगिन कर लेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखने वाले हैं। एक आपको ऊपर दिख रहा होगा डाउनलोड कंफर्मेशन पेज और उसके नीचे लिखा हुआ है करेक्शन इन एप्लीकेशन फॉर्म। इसी पे आपको क्लिक करके स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट करना है। जैसा कि अभी हम लोग जो इस पर क्लिक करते हैं और आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं। गाइज़ आप लोग जब उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये आपसे यहाँ पे ये सारे पॉइंट के रिगार्डिंग एग्री करने के लिए बोलेगा। तो आप जब एग्री पे क्लिक करके और फिर प्रोसीड करोगे तो फिर जो है आपको आपका जो फॉर्म है बिल्कुल उसी तरीके से दिखेगा जिस तरीके से आपने फॉर्म को फिल करा था। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप आप जो है यहाँ पे चेंज कर सकते हो। जितने भी यहाँ पे आपको साइड में जो कॉलम दिख रहे थे, लाइक जो फॉर्म के जो स्टेप थे वो आपको दिख जाएंगे और आपको जिसमें चेंज करना है आप उसमें चेंज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे गाइस क्लियरली दिया गया है कि आपको आई मीन आप जो भी चेंजेस कर रहे हो उसमें आपको बाद में अलाउ नहीं किया जाएगा। सो आप सोच समझ के आपको जो भी लाइक चेंज करना है वो आप करिए और उसके बाद आपको एक कंफर्मेशन पेज मिलेगा, यानी कि अभी जो आपके कंफर्म आपके पास अभी जो कंफर्मेशन पेज है एंड फिर जब आप करेक्शन कर लेंगे तो उसके बाद फिर से आपके पास एक नया कंफर्मेशन जनरेट होके आएगा, तो उसको आपको डाउनलोड करना है। इन फ्यूचर वो आपको काम में आएगा, सो उसका प्रिंट आउट भी आप लोग यहाँ पर ले सकते हो, ठीक है। तो गाइज़ इतना सारा आपको लाइक प्रोसेस करना है। अब आप क्लिक है यहाँ पे एग्री पे क्लिक करके जो है प्रोसेस टू करेक्शन कर सकते हो। ओके, हमें एक्चुअली इस फॉर्म में करेक्शन नहीं करना है, सो हम लोग आगे का प्रोसेस नहीं करेंगे, बट आपको करना है, आप लोग इसी तरीके से करिए और लास्ट में आप जो है सेव कर दीजिए। उसके बाद आपके पास एक नया कंफर्मेशन पेज जनरेट होके आ जाएगा। आपको करेक्शन करते समय कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी परेशानी होती है, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। बाकी हमारे नंबर दिए गए हैं इसी वीडियो के आ, कमेंट ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी, तो आप लोग वहाँ से भी हमें मैसेज कर सकते हो अगर कोई भी दिक्कत आती है यहाँ पे। ओके, सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।